mountaineering की फील्ड में सर 99% लोगों का ड्रीम होता है mount everest climb करना।
माता पिता ने रोका नहीं कुछ कि ये डेंजरस है, क्यों जा रही हो, ऐसा कुछ?
एक डर तो घर मतलब फैमिली में होता ही है। जैसे मैं वहाँ गई थी बेस कैंप से जब ऊपर जाना शुरू करते हैं तो वहाँ पे नेटवर्क अवेलेबिलिटी ज़ीरो है, तो चार से छः दिन कोई कांटेक्ट नहीं होगा उन लोगों के साथ। तो उनको बता के जाना पड़ता है कि कुछ भी हो सकता है, बाय गॉड ग्रेस जो भी होगा एक्सेप्ट कर लेना, मैं जा रही हूँ, बस भगवान से दुआ करना कि सेफली वापस नीचे आऊँ।
<laughs> ट्वेल्व आवर्स तक लगातार तुम दौड़ती रही, लगातार बिना कोई ब्रेक के, खाना पीना कुछ नहीं?
कंटिन्यू। हाँ सर। हाँ सर। नहीं सर, पानी मतलब मैं मेरी छोटी बॉटल, वाटर बॉटल हाथ में लेके ही दौड़ती रहती थी।
वो दौड़ते दौड़ते ही, मगर वो दौड़ते दौड़ते ही पानी पिया आपने।
हाँ हाँ।
तो कोई रिकॉर्ड भी बना होगा फिर तो ये?
हाँ सर, एक रिकॉर्ड बना था, youngest girl, India book of world record में youngest girl to run continuously for twelve hours.
Twelve hours आपने रन किया।
हाँ जी।
ये ये जस्ट mount everest से पहले की बात है।
हाँ जी सर।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर wellness tribe का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच बहुत ही बहादुर लड़की मौजूद है जिन्होंने पिछले ही साल mount everest को क्लाइंब किया है। So please welcome Nisha Kumari on our show. Hello Nisha, how are you?
मैं एकदम बढ़िया सर।
So Nisha, ये जर्नी कैसे चालू हुई? ये पहाड़ों के प्रति जो तुम्हारा प्यार है, ये जो खतरों से खेलने का जो तुम्हारा प्यार है, ये कैसे शुरू हुआ? किस उम्र में शुरू हुआ? किस चीज़ ने तुम्हें इंस्पायर किया?
सर मैं मास्टर्स कर रही थी उस टाइम पे एमएस यूनिवर्सिटी में एक इवेंट था परामर्श, उसमें एडवेंचर एक्टिविटीज़ लगाई गई थी। तो वो एडवेंचर एक्टिविटीज़ जब मैंने की तो मुझे एक कॉन्फिडेंस आया। मैंने वहाँ से मेरे जो कोच हैं उनसे कांटेक्ट किया, उनको पूछा कि इस फील्ड में अगर आगे आगे बढ़ना हो तो कैसे बढ़ सकते हैं। उन्होंने बोला कि हम लोग कैंप्स ऑर्गेनाइज़ करते हैं, आप एक दो बार कैंप्स में आओ एज अ वॉलंटियर, उसके बाद धीरे धीरे हम देखेंगे कि आप कर सकते हो या नहीं कर सकते। वहाँ से मैंने चालू किया, एज अ वॉलंटियर जाना चालू किया। धीरे धीरे मैं एज अ लीडर जाने लगी, ट्रैक लीड करने लगी, मनाली, नैनीताल। मास्टर्स कंप्लीट होने के बाद मैंने फुल टाइम इसमें एडवेंचर फील्ड में अपना जो मेरा आगे की लाइफ को उसमें पूरी तरह ढाल दिया एडवेंचर फील्ड में। मैं ईयर में seven to eight months mountains में रहने लगी। मुझे बहुत
तो उस समय क्या गाइड, एज अ गाइड आप काम कर रहे थे, तो इनकम का सोर्स कैसे रहता था उस टाइम पे?
सर मैं एज अ गाइड जाती थी, ग्रुप्स लेके जाती थी। समर वेकेशंस में स्टूडेंट ग्रुप्स जाते थे, फैमिली ग्रुप्स जाते हैं, फिर कंपनीज़ जो आती हैं उन लोगों को ग्रुप्स लेके जाने होते हैं, उनकी कंपनी को पूरी को एक मीटिंग्स और साथ में एडवेंचर करने के लिए ट्रैकिंग है, वैसे ग्रुप्स लेके जाती थी मैं।
So this is how you use to be. तो ऐसा आपने कब तक किया ये एज अ गाइड आप कितने समय तक रहे?
सर एक साल मैं एज अ गाइड जाने लगी, फिर धीरे धीरे मैं फुल्ली इसमें इन्वॉल्व हो गई और मैंने इसके कोर्सेज, mountaineering के कोर्सेज किए। बेसिक mountaineering कोर्स कश्मीर से किया मैंने, Jawahar institute of mountaineering and winter sports एक ऑर्गेनाइजेशन है जो इंडियन आर्मी के अंडर में कोर्स होता है।
जी।
बेसिक कोर्स वहाँ से किया, फिर एडवांस कोर्स जो किया mountaineering का वो मैंने Nehru institute of mountaineering Uttarkashi से किया।
ओके।
फिर मैंने बेसिक रॉक क्लाइंबिंग कोर्स हमारा गुजरात की एक संस्था है यहाँ पे Swami Vivekananda institute of mountaineering Mount Abu में, वहाँ से किया। उसके बाद स्कीइंग का कोर्स किया मैंने लास्ट ईयर ही, बेसिक स्कीइंग कोर्स। स्टेबिलिटी और थोड़ा हमारा जो बैलेंसिंग है उस वो सब सीखने के लिए स्कीइंग का कोर्स किया मैंने। ऐसे करके धीरे धीरे जैसे जैसे नॉलेज मिलता गया इस फील्ड का, वैसे वैसे कोर्सेज करने शुरू किए, इस फील्ड में आगे बढ़ना शुरू किया।
तो कितने समय चले ये कोर्सेज, लगभग कितने समय तक ये कोर्सेज आपने किए थे?
सर एक कोर्स लगभग एक महीने का होता है, ट्वेंटी एट डेज़। हाँ, तो फिर वो कोर्सेज कुछ जैसे रॉक क्लाइंबिंग का कोर्स है वो टेन डेज़ का होता है, basic course twenty eight days का होता है, एडवांस कोर्स ट्वेंटी एट डेज़ का होता है, रॉक क्लाइंबिंग का कोर्स टेन डेज़ का होता है, स्कीइंग का कोर्स फिफ्टीन डेज़ का होता है।
जी।
तो अलग अलग ईयर में मैंने बेसिक कोर्स किया, उसके बाद एक mountain क्लाइंब किया मैंने, फिर एडवांस कोर्स किया, उसके बाद मैंने दो से तीन माउंटेन्स क्लाइंब किए।
ओके।
सबसे पहले मैंने फ्रेंडशिप पीक क्लाइंब किया जिसका हाइट है five thousand three hundred seventy metres. उसके बाद मैंने माउंट सतोपंथ क्लाइंब किया, उसका हाइट है सेवन थाउजेंड मीटर्स।
सेवन थाउजेंड मीटर्स, लगभग वन फोर्थ mount everest का वन फोर्थ करीब हुआ ना?
नहीं सर, मतलब mount everest से तो टू थाउजेंड मीटर ही कम हुआ, one thousand eight hundred metre,
अच्छा, mount everest मीटर्स में एट थाउजेंड मीटर्स है क्या?
eight thousand eight hundred forty nine metres.
Okay okay.
तो उसके बाद मैंने माउंट नून क्लाइंब किया, उसका हाइट है सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड मीटर्स। उसके बाद मैंने माउंट मनालसू क्लाइंब किया, वो एट थाउजेंडर्स में काउंट होता है, जो all over the world fourteen eight thousanders है, उसमें से एट्थ नंबर पे माउंट मनालसू आता है।
तो इतने सारे आपने पहले ही कवर कर लिए थे।
हाँ सर, वो अपनी बॉडी को चेक करने के लिए कि हम किस ऑल्टीट्यूड पे हमारी बॉडी कैसे रिएक्ट करती है, हमें उसमें कैसे ढलना है, अपनी बॉडी को कैसे ढालना है उस ऑल्टीट्यूड पे, वो सब चीज़ें चेक करने के लिए और अपनी बॉडी को रेडी करने के लिए, खुद को रेडी करने के लिए छोटे माउंटेन्स से स्टार्ट करके बड़े माउंटेन्स पे गई थी।
सो स्टेप बाय स्टेप आपके अंदर वो रेजिलियंस पैदा की जाती है पहले, ये नहीं कि आप सीधा ही डायरेक्टली mount everest पे चले जाएं, ऐसा नहीं होता होगा।
वो चीज़ पॉसिबल नहीं है क्योंकि हम डायरेक्टली अगर mount everest पे जाते हैं तो बहुत सारी डिफ़िकल्टीज ऐसी आती हैं जिनको फेस करना बहुत मुश्किल हो जाता है। काफ़ी लोगों की वहाँ पे डेथ भी होती है, काफ़ी सारे चैलेंजेस ऐसे आते हैं जहाँ पे लाइक हमारे जो लंग्स है उसमें पानी भर जाता है, पल्मोनरी एडिमा बोलते हैं उसको, हाई ऑल्टीट्यूड पल्मोनरी एडिमा, हैपो।
ओके।
और वैसे ही सेरेब्रल एडिमा होता है जैसे हमारे ब्रेन में फ्लूइड भरना शुरू हो जाता है।
ओके।
तो ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं। अगर हम लोग उन सबसे पहले से उन सब के लिए रेडी नहीं होते, हमने उतने हाई ऑल्टीट्यूड तक mount everest जितना नहीं जाते, लेकिन सेवन थाउजेंड मीटर्स मिनिमम हमारा कवर होना चाहिए ताकि हमें पता रहे कि सेवन थाउजेंड मीटर्स तक हमारी बॉडी कैसे रिएक्ट करती है। और उससे ऊपर का जो वेदर है वो तो हमारे हाथ में बिल्कुल भी नहीं है।
तो क्या चेंजेस आप देखते हो जब जैसे आपने सेवन थाउजेंड मीटर्स तक गए, mount everest पे हम लोग आते हैं, उससे पहले जो आपने किए तो क्या-क्या आपने एडेप्टेशन देखे अपने अंदर? ऑक्सीजन की कमी होती है, प्रेशर चेंज होता है, वेदर चेंज होता है, तो क्या आप अडेप्ट करते थे?
जैसे जैसे हाई ऑल्टीट्यूड पे जाते हैं तो एक्लेमेटाइजेशन उस हिसाब से करना पड़ता है। थ्री थाउजेंड मीटर्स पे एक नाइट हमें उस ऑल्टीट्यूड पे रुकना पड़ता है। फोर थाउजेंड मीटर जाते हैं तो वन नाइट एक्स्ट्रा वहाँ पे स्टे करना पड़ता है। फाइव थाउजेंड मीटर्स की हाइट जब हम गेन करते हैं तो टू नाइट्स हमें उस वेदर में उसी एरिया में हमें रहना होता है ताकि हमारी बॉडी उस टेम्परेचर, उस एयर प्रेशर और उतने लो ऑक्सीजन में सेट हो जाए। तो ऐसे करके फाइव थाउजेंड मीटर्स तक, फिर सिक्स थाउजेंड मीटर्स में उसके अलग रूल्स होते हैं।
ओके।
तो जैसे जैसे हम लोग हर एक mountain पे जब भी जाते हैं तो उसके कैंप्स होते हैं। बेस कैंप, बेस कैंप पे एक दिन एक्लेमेटाइज करना, दो दिन एक्लेमेटाइज करना, फिर बेस कैंप से कैंप वन जाना। कई बार ऐसा नहीं होता कि हम डायरेक्ट कैंप वन जाके ऊपर चले जाते हैं, पहले कैंप वन जाते हैं, कैंप वन से वापस बेस कैंप आते हैं, फिर वापस बेस कैंप से कैंप वन जाते हैं, कैंप वन से कैंप टू जाते हैं, फिर कैंप टू से सीधा बेस कैंप आते हैं, ताकि हमारी बॉडी एक्लेमेटाइज हो जाए उतने उस वेदर के लिए।
पूरा वो ट्यूनिंग पहले करनी पड़ती है, कंप्लीट ट्यूनिंग।
हाँ जी,
तो ऐसा कितनी बार आपको करना पड़ता है? मतलब कि एक बार अगर आप एक सेवन थाउजेंड पे जाके आए वो इनफ है, या फिर इस प्रोसेस को और भी ज़्यादा बार आप लोगों को रिपीट करना पड़ता है? अच्छा, जितनी भी बार आप क्लाइंब करोगे you have to go through the same process, it doesn't matter आप पहले कितनी बार कर चुके हो।
हाँ जी सर, अगर हम बैक टू बैक कर रहे हैं, जैसे मैंने अगर कोई सिक्स थाउजेंड अभी क्लाइंब किया या सेवन थाउजेंड मीटर्स का अभी पीक क्लाइंब किया और उसके जस्ट बैक में मतलब कुछ ही दिनों में मुझे अगर सेवन एट थाउजेंड मीटर्स पे जाना है तो सेवन थाउजेंड मीटर्स अगर मैंने क्लाइंब किया तो एट थाउजेंड मीटर्स में मुझे एक्लेमेटाइज करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मेरी बॉडी ऑलरेडी उस आ, उतने हाई ऑल्टीट्यूड के लिए रेडी हो चुकी है।
लेकिन हम वेदर जो होता है दो ही टाइम हिमालयाज़ में क्लाइंब होता है, एक प्री मानसून एक पोस्ट मानसून।
ओके।
तो प्री मानसून क्लाइंब करते हैं और पोस्ट मानसून क्लाइंब करते हैं, उसमें दो महीने का गैप आता है। अब दो महीने अगर हम सी लेवल पे हैं तो वापस ऑल्टीट्यूड पे जाने के लिए हमें वापस से उतना करना पड़ता है।
सो इतना सारा ट्रेनिंग किया, अपनी बॉडी को आपने अडेप्ट किया और अब आपकी फिर शुरुआत हुई mount everest climb करने की।
हाँ जी।
ये ख्याल कब आया कि मुझे mount everest विन करना है और क्यों आया?
सर 2018 में ही मेरे दिमाग में ये ख्याल आया था कि अभी जो फील्ड चूज़ की है तो उसमें कुछ बड़ा अचीव करना है। ये ख्याल मेरे दिमाग में इसलिए आया था क्योंकि मेरा पहले से ही एक ड्रीम है कि मैं जो गर्ल्स हैं उनको स्पेशली स्पोर्ट्स की फील्ड में आगे लेके आऊँ और एक गर्ल्स की सेल्फ डिफेंस की टीम बनाऊँ ताकि वो हर एक जगह स्पेशली गाँव वाली जगहों पे जाके, गाँव में जाके गर्ल्स को थोड़ा सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग दे सकें, उनको मोटिवेट कर सकें इन सब चीज़ों के लिए कि अगर उनके अगेंस्ट कोई हरासमेंट कर रहा है तो वो अपने खुद से किसी पे डिपेंड ना हो, खुद से उस चीज़ के लिए फ़ाइट कर सके। तो वैसे मुझे एक एनजीओ बनाना है जिसमें मैं गर्ल्स को ट्रेनिंग दूँ, स्पोर्ट्स के लिए आगे मोटिवेट करूँ। मैं पहले जब स्कूल्स में जाती थी, बात करती थी स्टूडेंट्स से, पेरेंट्स से इंटरेक्शन करती थी, तो मेरे ऊपर एक सवाल आता था कि तुमने क्या किया है। एक बार स्ट्राइक हुआ था 2017 में, ऐसा हुआ था, तो 2018 में ये चीज़ स्ट्राइक हुई मुझे बहुत शार्पली कि कुछ बड़ा अचीव करते हैं अपनी ही फील्ड में। अगर मैंने अभी माउंटेनियरिंग फील्ड ली है तो माउंटेनियरिंग की फील्ड में ही कुछ बड़ा अचीव करते हैं, उसके बाद हम लोग ये जो मेरा ड्रीम है मैं उसको पूरा एग्जीक्यूट कर पाऊँगी।
ओके।
तब मैंने सोचा था कि हमारी फील्ड का जो बेस्ट है वो mount everest है,
mount everest सबसे बेस्ट है ट्रैकिंग का, नंबर वन ड्रीम है ये जो भी इस फील्ड में है उनका।
सबसे टॉप सर वही है। हाँ हाँ हाँ, माउंटेनियरिंग की फील्ड में सर 99% लोगों का ड्रीम होता है mount everest climb करना।
अच्छा, जब आप शुरू कर रहे थे कि मुझे mount everest climb करना है तो पेरेंट्स की तरफ से कुछ रेजिस्टेंस नहीं आया? माता पिता ने रोका नहीं कुछ कि ये डेंजरस है, क्यों जा रही हो, ऐसा कुछ?
इनिशियल लेवल पे मेरी मदर को भी बहुत डर लगा था, फैमिली वालों को थोड़ा डर लगा था, क्योंकि इसके पूरे के पूरे कॉन्सिक्वेंसेस बता देने पड़ते हैं पहले से घर पे कि हम माउंटेनियरिंग कर रहे हैं तो क्या-क्या मतलब सिचुएशंस आ सकती हैं। तो इनिशियली उनको भी डर लगा था, बट धीरे-धीरे उन्होंने फुल मतलब सपोर्ट वो पहले भी करते थे बट डरते थे। धीरे-धीरे जब उन्होंने मेरा जो बिहेवियर था वो देखना शुरू किया, मेरा कॉन्फिडेंस देखना शुरू किया, तो उनको मेरे ऊपर कॉन्फिडेंस आ गया और उन्होंने मुझे हंड्रेड की जगह टू हंड्रेड परसेंट सपोर्ट करना शुरू कर दिया।
लवली। सो mount Everest के टाइम भी दे सपोर्टेड यू कि जा करके आ, मगर डर तो लग रहा होगा उन्हें काफ़ी।
हाँ हाँ जी हाँ जी। एक डर तो घर मतलब फैमिली में होता ही है। जैसे मैं वहाँ गई थी बेस कैंप से जब ऊपर जाना शुरू करते हैं तो वहाँ पे नेटवर्क अवेलेबिलिटी ज़ीरो है, तो चार से छः दिन कोई कांटेक्ट नहीं होगा उन लोगों के साथ। तो उनको बता के जाना पड़ता है कि कुछ भी हो सकता है, बाय गॉड ग्रेस जो भी होगा एक्सेप्ट कर लेना, मैं जा रही हूँ, बस भगवान से दुआ करना कि सेफली वापस नीचे आऊँ।
<laughs> मतलब ये पाँच छः दिन तो पेरेंट्स के लिए बहुत खतरनाक होते होंगे,
हाँ सर, बहुत टफ होते हैं।
ऐसा बोल के गए हो तो और भी ज़्यादा डर लगता है। तो mount everest की जर्नी पूरी आप मुझे समझाएं ज़रा, आई थिंक काफ़ी लोग इंटरेस्टेड होंगे इसे जानने में। कैसे शुरू होती है, पहला स्टॉप कहाँ आता है, पूरा क्या तरीका होता है?
सर mount everest के लिए सबसे पहले फिजिकली तो फुल्ली प्रिपेयर होना ही पड़ता है, उसके साथ मेंटली भी उतना ही प्रिपेयर होना पड़ता है, क्योंकि काफ़ी सिचुएशंस ऐसी आती है जहाँ पे आप फिजिकली पूरी तरह थक जाते हो, क्योंकि बॉडी की एक कैपेसिटी होती है कि हम इतने आवर्स तक ही वर्क कर सकते हैं, उसके बाद बॉडी भी काम करना बंद करती है, तब हमारी मेंटल जो स्ट्रेंथ है वो काम आती है। तो फिजिकली के साथ साथ मेंटल स्ट्रेंथ बढ़ानी पड़ती है। उसके लिए मैंने रनिंग करनी शुरू की। रनिंग ट्वेल्व आवर्स, वो भी एक छोटे से ग्राउंड पे, थ्री हंड्रेड मीटर्स के ग्राउंड पे की। ट्वेल्व आवर्स कंटिन्यू बारह, मतलब एक छोटे थ्री हंड्रेड मीटर के ग्राउंड पे राउंड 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 दौड़ते रहना
ट्वेल्व आवर्स तक लगातार तुम दौड़ती रही?
कंटिन्यू। हाँ सर।
लगातार बिना कोई ब्रेक के, खाना पीना कुछ नहीं?
हाँ सर। नहीं सर, पानी मतलब मैं मेरी छोटी बॉटल, वाटर बॉटल हाथ में लेके ही दौड़ती रहती थी।
वो दौड़ते दौड़ते ही, मगर वो दौड़ते दौड़ते ही पानी पिया आपने।
हाँ हाँ।
तो कोई रिकॉर्ड भी बना होगा फिर तो ये?
हाँ सर, एक रिकॉर्ड बना था, youngest girl, India book of world record में youngest girl to run continuously for twelve hours.
Twelve hours आपने रन किया, ये और ये जस्ट mount everest से पहले की बात है।
हाँ जी। हाँ जी सर।
लवली।
और सिक्स आवर्स जैसे कंप्लीट होते हैं तो मेरे को थोड़ी स्ट्रेचिंग की ज़रूरत होती है, बॉडी में सोरनेस आनी शुरू होती है, तो सिक्स आवर्स के बाद एक पाँच से दस मिनट का स्ट्रेचिंग सेशन लेके फिर वापस दौड़ना शुरू।
तो माइंड को कैसे समझाते हो उसके अंदर, क्योंकि शरीर भी थक रहा है, आपने कहा माइंड का भी बहुत बड़ा रोल होता है। छः घंटा तो बहुत बड़ी बात हो गई, लोग आजकल तीस पैंतीस पैंतालीस मिनट कार्डियो के लिए ट्रेडमिल पे भी दौड़े हैं तो पैंतालीस मिनट बाद ऐसा लगता है कि भाई अब अब ख़त्म हो जाए तो ठीक रहे। तो कैसे अपने मन को क्या समझाती हो, क्या अंदर आवाज़ चलती है, क्या बात चलती है अंदर, वो थोड़ा सा बताओ कि inside the mind what is happening.
Sir जो मेरा ड्रीम था मेरे दिमाग में बस वही चलता था कि वहाँ पहुँचना है तो वहाँ पहुँचने के लिए तो कुछ भी नहीं है, mount everest पे पहुँचना है, टॉप पे पहुँचना है, उतने टफ सिचुएशंस को अगर पार करना है तो ये कुछ भी नहीं है।
बस ये एक ही बात चलती थी और बस दैट्स इट.
ये एक ही बात चलती थी सर।
तो कभी कुछ ऐसा मन करता है कि गिव अप करने का मन, कि अभी तो बहुत हो गया, क्यों कर रही हूँ, क्या ज़रूरत है, ऐसा कुछ कन्वर्सेशन चालू होता है कभी?
हाँ जी सर। सर मैं खुद को कहीं ना कहीं एंजॉयमेंट के मूड में वो सब काम करती हूँ तो बोरिंग नहीं लगता, क्योंकि वो सब चीज़ें मुझे इन, मतलब मेरे को उन सब चीज़ों से रनिंग करना मुझे बहुत अच्छा लगता है।
मैं कंटिन्यूसली और सोलो अकेले दौड़ सकती हूँ। तो मुझे उन सब चीज़ों से बोर नहीं होता, मैं उस चीज़ को एंजॉय करती हूँ। जो भी चीज़ आपको अच्छी लगती है, एंजॉय करते हो, उस चीज़ में आप कभी भी ऐसा आप डिमोटिवेट नहीं होते।
खेल हो गया आपके लिए, जैसे टेस्ट मैच में बॉलर बॉलिंग करता रहता है, क्रिकेटर जो होता है बैट्समैन बैटिंग करता रहता है, लेकिन थकता नहीं है।
हाँ सर।
बट फिर भी उनको बीच बीच में रेस्ट तो मिलता है, लेकिन बारह घंटे तक लगातार दौड़ते रहना, इसमें तो शरीर एक्चुअली बहुत जवाब दे सकता है। तो कोई दर्द हो या कोई क्रैम्प आए, ऐसी स्थिति में कैसे अपने आप को समझाते हो आप?
सर बॉडी को फुल्ली हाइड्रेटेड रखना पड़ता है कि अगर बॉडी डिहाइड्रेट होना शुरू होती है तो क्रैम्प्स आना भी शुरू हो जाते हैं, इसलिए बॉडी को फुल्ली हाइड्रेटेड रखना पड़ता है।
अगेन वही ड्रिंक,
तो हाइड्रेशन के लिए वाटर तो होता है सिंपल वाटर, उसके साथ हाइड्रेशन टैबलेट्स होते हैं जो पानी में हम लोग फास्ट एंड अप के पानी में डाल के पीते हैं। कोकोनट वाटर है, लेमन वाटर है, वो सब वेराइटीज़ वहाँ पे रखती हूँ कि एक टेस्ट अगर चेंज करना है तो दूसरी चीज़। तो वैसे करके मैं खुद की बॉडी को इतना हाइड्रेट और सॉल्ट्स की कमी बॉडी में नहीं होने देनी जिसकी वजह से क्रैम्प्स आते हैं।
कोई टेक्निक भी होती होगी? Is there a technique as well कि कोई स्पीड को मैनेज करके चलना है, या जैसे कई मैराथन में अलग टेक्निक होती है, हंड्रेड मीटर की अलग टेक्निक होती है, तो is there any technique as well that you use?
Sir मैं मेरे लिए एक टेक्निक यूज़ करती हूँ कि इनिशियली के फोर आवर्स जो है, थ्री टू फोर आवर्स जितना मैक्सिमम मेरे से रनिंग किया जाता है मैं फुल्ली उसको कवर कर लेती हूँ। बीच के थ्री टू फोर आवर्स जो है उसमें मैं नॉर्मल जॉगिंग जैसा करती हूँ और लास्ट के थ्री टू फोर आवर्स मैं वापस फुल रनिंग करती हूँ, जितना स्ट्रेच होता है उतना स्ट्रेच कर देती हूँ। लास्ट का जो वन आवर है उसमें तो फिर देखना नहीं है क्या है, फुल्ली दौड़ देना है।
वन आवर तक लगातार तेज़ी से, तो हार्ट बीट कहाँ पहुँच जाती है? वन एटी नाइन तक चली जाती है।
बट प्रैक्टिस से वो इतनी हाई नहीं जाती है, इतना लॉन्ग करने पे थोड़ी हाई जाती है लास्ट में, लेकिन जब मैंने पहले से प्रैक्टिस की होती है, अब मैं पहले डायरेक्टली ट्वेल्व आवर्स पे नहीं गई थी सर, मैंने धीरे धीरे स्टार्ट किया था, five, ten, fifteen, twenty one, फिर फोर्टी, और उसके बाद मैं ट्वेल्व आवर्स पे गई थी। जब फोर्टी किलोमीटर्स मैंने किया six to seven six hours में, तो उसके बाद मैं वहाँ पे गई थी कि अब मुझे ट्वेल्व आवर्स के लिए मैं प्रिपेयर्ड हूँ, अब मैं ट्वेल्व आवर्स दौड़ सकती।
तो कितना किलोमीटर रन किया उसमें आपने ट्वेल्व आवर्स में? How many kilometre?
Seventy five kilo seventy five point six five kilometres.
Seventy five point six five kilometre आपने उसमें कवर किया।
हाँ जी सर।
तो कभी कोई मैराथन में भी दौड़ने का विचार है या दौड़ चुकी है ऑलरेडी, मैराथन भी दौड़ा है?
हाँ सर, मैराथन्स भी दौड़े हैं, नाइट अल्ट्रा भी दौड़ा है जिसमें अडानी में होता है एडीआर नाइट अल्ट्रा, वो बारह घंटे की भी होती है, चार घंटे की भी होती है, छः घंटे की भी होती है। तो मैंने बारह घंटे की दो बार एडीआर नाइट अल्ट्रा में रनिंग किया है। उसके अलावा सोलो मैंने बहुत सारे किए हैं और सोलो में ही मैंने रिकॉर्ड क्रिएट किया था।
So coming back to Mount Everest, अब आप चालू किया आप लोगों ने कि अब चढ़ाई चालू हो चुकी है तो पहला स्टॉप कहाँ आता है? बेस कैंप पे होता है पहला स्टॉप?
नहीं सर, पहला स्टॉप बेस कैंप पे नहीं होता। हमारी जो जर्नी होती है वो काठमांडू से स्टार्ट होती है। सबसे मेन चीज़ mount everest climb करने के लिए हमारे जो इक्विपमेंट्स हैं वो सब एकदम हाई क्वालिटी के होने चाहिए, क्योंकि वही हमारे लाइफ सेविंग्स होते हैं ऊपर।
राइट।
इतने हार्ड टेम्परेचर में, इतने लो टेम्परेचर में हमारे लाइफ सेविंग्स हमारे इक्विपमेंट्स होते हैं। तो काठमांडू में सब इक्विपमेंट्स परचेज़ किए जाते हैं। काठमांडू से हम लोग जाते हैं बाय हेलीकॉप्टर और बाय एरोप्लेन लुकला।
लुकला।
हाँ, और जो हमारी क्लाइंबिंग की जर्नी जो शुरू होती है वो लुकला से शुरू होती है। तो लुकला से बेस कैंप जाने में आठ दिन लगते हैं। लुकला 2000 मीटर्स की हाइट पे है। लुकला से हम लोग पहले जाते हैं पाखड़िंग, पाखड़िंग में नाइट स्टे करते हैं। पाखड़िंग से नामचे बाज़ार, नामचे बाज़ार 3000 मीटर्स की हाइट पे हम लोग पहुंच गए। तो 3000 मीटर्स की हाइट पे एक दिन नाइट स्टे एक्स्ट्रा करना होता है। आज पहुंचे हैं तो आज तो रुकेंगे ही, कल भी हमें वहीं पे रुकना है ताकि हमारी बॉडी 3000 मीटर्स के लिए रेडी हो जाए, एक्लेमेटाइज हो जाए। फिर वहाँ से दिवबोचे, दिंगबोचे, दिंगबोचे 4000 मीटर्स की हाइट पे आता है। तो 4000 मीटर्स की हाइट पे पहुँच के फिर से हमें एक नाइट एक्स्ट्रा वहाँ पे स्टे करना होता है। दिंगबोचे से लोबोचे, लोबोचे से फिर हम एट्थ डे पहुँचते हैं बेस कैंप पे।
आठ दिन लगते हैं बेस कैंप तक जाने। बट बेस कैंप तक मैंने देखा है कि आ, लोग थोड़ी बहुत प्रैक्टिस में जो होते हैं, मेरे कुछ फ्रेंड्स बेस कैंप तक जाके आए हैं, जबकि वो रेगुलर इतने कई उसमें से ट्रैकर्स भी नहीं है, लेकिन फिर भी बेस कैंप तक तो वो जा कर के आए हैं।
सर फिजिकल फिटनेस और आपके साथ जो गाइड है उसकी अगर आप प्रॉपर गाइडेंस लेते हो तो आप अच्छे से क्लाइंब कर सकते हो।
बेस कैंप तक तो एटलीस्ट।
हाँ, बेस कैंप तक। लेकिन फिजिकली
जैसे अगर मुझे बेस कैंप तक जा कर के आना हो तो मुझे कितनी ट्रेनिंग मिली हुई होनी चाहिए, मुझे कितना समय तक मेरे को ट्रेनिंग मिली हुई होनी चाहिए?
सर अगर आप एक साल फुल्ली प्रिपेयर करते हो, फुल्ली अपनी बॉडी को फिजिकली फिट करते हो, तो उसके बाद आप सोच सकते हो कि हाँ मैं बेस कैंप जा सकता हूँ।
ओके, बट बेस कैंप तक कोई बहुत ज़्यादा डेंजर होता है? बेस कैंप तक भी कोई डेथ के चांसेस या ऐसा कुछ होता है बेस कैंप तक?
सर होता है, अगर आप प्रॉपर गाइड की बात नहीं सुनते हो, आपको जो भी प्रॉपर गाइडेंस देता है वो नहीं सुनते हो तो चांसेस आते हैं, क्योंकि वहाँ पे भी 5360 मीटर्स की हाइट है, सब सेवनटीन एटीन थाउजेंड फीट्स हाइट है, तो वहाँ पे ऑक्सीजन बहुत कम होता है वहाँ पे भी, क्योंकि कोई भी ग्रीन जोन वहाँ पे अवेलेबल नहीं है, सिर्फ आइस, स्नो और रॉक यही है।
तो वहाँ पे भी चांसेस होते हैं। इसीलिए बॉडी को एक्लेमेटाइज करना बहुत ज़रूरी होता है। कभी कभी किसी किसी की बॉडी 3000 4000 मीटर्स की हाइट पे एक दिन में एक्लेमेटाइज नहीं होती। और पानी बॉडी को हाइड्रेट करना भी प्रॉपर ज़रूरी इसलिए कि अगर पानी की अमाउंट हमारी बॉडी में प्रॉपर जाएगी तो ऑक्सीजन की कमी कम होगी। अगर हम हाइड्रेशन प्रॉपर नहीं लेंगे तो ऑक्सीजन की कमी हमारी बॉडी में ज़्यादा होगी, हेडेक होगा, प्रॉब्लम्स आएंगी, कई बार वापस भी आना पड़ता है आधे रास्ते से काफ़ी सारे लोगों को। तो वो सब प्रॉपर गाइडेंस लेके ही जाना चाहिए, प्रॉपर अपनी बॉडी फिट हो तभी जाना चाहिए। हमारे साथ थे एक, उनकी डेथ बेस कैंप पे हुई थी।
आप ही के ग्रुप में जो थे?
हमारे ग्रुप में नहीं थे, वो दूसरे ग्रुप में थे, बट इंडियन थे।
कितने का ग्रुप था आपका जिस जो ग्रुप गया था?
सर मेरा जो ग्रुप था वो आठ लोगों का ग्रुप था।
फाइव उसमें फॉरेनर्स थे। तो अब आप बेस कैंप पहुंच गए, उसके बाद क्या होता है? आठ दिन लगते हैं टोटल बेस कैंप तक जाने में।
हाँ जी सर।
तो वो जो लुकला था वहाँ से आप बेस कैंप पहुँचे, आठ दिन की जर्नी रही। अब यहाँ से
बेस कैंप पे सर सबसे पहले हमारे जो इक्विपमेंट्स हैं उनकी पूजा सेरेमनी होती है।
अच्छा।
हाँ, हमारी सेफ्टी के लिए पूजा सेरेमनी इक्विपमेंट्स की और हमारे लिए होती है। उसके बाद ट्रेनिंग सेशन होता है। ट्रेनिंग सेशन में गाइड किया जाता है कि अगर क्रेवास को क्रॉस करना है तो लैडर कैसे हम लोग लैडर पे चलेंगे, क्या क्या टेक्निक्स है लैडर पे चलने की, अगर वॉल है तो वॉल पे कैसे कैसे हम लोग क्लाइंब करेंगे, इक्विपमेंट्स है तो इक्विपमेंट के साथ कैसे करेंगे, इक्विपमेंट अगर बाई चांस कभी गिर जाता है, हमारे हाथ से स्लिप हो जाता है किसी रीज़न से, क्योंकि ग्लव्स पहने होते हैं कई बार वो ग्रिप नहीं बन पाती, तो विदाउट इक्विपमेंट हम लोग कैसे क्लाइंब करेंगे, वो सब हमें वहाँ पे ट्रेनिंग दी जाती है बेस कैंप पे। उसके अलावा आजू बाजू के जो टेरेन्स हैं उसमें ट्रैकिंग किए करके हमारी बॉडी को और हाई अल्टीट्यूड के लिए एक्लेमेटाइजेशन करना होता है। उसके बाद रोटेशंस चालू होती हैं। बेस कैंप जाएँ, बेस कैंप से कैंप वन जाके वापस बेस कैंप आना है। रोटेशंस में हम कुछ हमारा जो स्टफ, जो इक्विपमेंट्स है वो जो हमें बेस कैंप पे कैंप वन पे नहीं चाहिए, कैंप टू पे चाहिए या कैंप टू से आगे चाहिए, वो हम लोग कैंप टू पे छोड़ के आते हैं। फर्स्ट रोटेशन में जाएंगे तो जो सामान हमें, जो भी हमारे इक्विपमेंट्स हैं जो बेस कैंप पे हमें नहीं यूज़ लगेंगे, ऊपर यूज़ लगेंगे, वो हम लेके जाते हैं और कैंप वन पे जाके छोड़ देते हैं, उनको ड्रॉप कर देते हैं, वापस बेस कैंप आते हैं।
उन्हें छोड़ के आ जाते हो।
नेक्स्ट टाइम अगर फिर भी कुछ इक्विपमेंट्स बच गए हैं जो हमें ऊपर चाहिए तो नेक्स्ट टाइम उनको कैरी करते हैं और वो बेस कैंप वन लेके जाते हैं और फिर कैंप वन पे दोनों को कंबाइन करके कैंप टू पे लेके जाते हैं और कैंप टू पे ड्रॉप करते हैं। क्योंकि जो फाइनल समिट पुश होता है उसमें हम लोग कैंप वन पे स्टे नहीं करते हैं, डायरेक्ट बेस कैंप से कैंप टू जाते हैं।
ओके।
तो हमारे जो इक्विपमेंट्स है वो बेस कैंप वन पे नहीं छोड़ने होते, वो कैंप टू पे छोड़ने होते हैं। तो जो हम फ़र्स्ट और सेकेंड टाइम जाते हैं वो सारे इक्विपमेंट्स कलेक्ट करके और सीधा कैंप टू पे लेके जाने होते हैं। वो वहाँ पे हम लोग छोड़ते हैं और कैंप थ्री तक सिर्फ हमारा बैग लेके टच करके वापस आते हैं कैंप थ्री को। कैंप थ्री पे रुकते नहीं हैं। कैंप थ्री की हाइट है seven thousand one hundred metres, तो रोटेशन में कैंप थ्री पे नहीं रुकते हैं। कैंप थ्री टच किया, वापस कैंप टू आते हैं। तो कैंप टू पर टू नाइट स्टे करते हैं क्योंकि six thousand five hundred metres है उसकी हाइट है। हाँ, six thousand one hundred metre camp one की हाइट है, कैंप टू की हाइट है six thousand five hundred metres, camp three की हाइट है seven thousand one hundred metres. हाँ, वापस आ जाते हैं। फिर उसके बाद कैंप टू पे आते हैं। कैंप टू पे वन नाइट स्टे एक्स्ट्रा करते हैं जिससे हमारी बॉडी सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड के लिए फुल्ली रेडी हो जाए। हाँ, फिर वापस नीचे आते हैं और बॉडी को रिकवरी टाइम देते हैं क्योंकि उतने हाई ऑल्टीट्यूड पे जब हम जाते हैं तो हमारी बॉडी काफ़ी तरीके से थक जाती है, तो उसको रिकवरी बहुत ज़्यादा चाहिए होती है। तो वो रिकवरी टाइम हम लोग उसको देते हैं around five to one week, five days to one week का टाइम हम देते हैं। तो वो रिकवरी टाइम होता है। उसके बाद विंडो जब ओपन होती है, जब वेदर विंडो गवर्नमेंट उनको देती है, जो एजेंसी वाले हेड हैं उनको वेदर विंडो बताई जाती है कि ये ये डेज क्लियर है। उसके बाद हम लोगों को परमिट्स मिलते हैं कि अब हम यहाँ से मूव कर सकते हैं।
वहाँ से भी परमिट्स आएगा तो ही आप मूव करोगे।
हाँ जी, हाँ जी।
ओके।
अकॉर्डिंग टू वेदर हमें परमिट्स मिलते हैं तो हम लोग फिर आगे मूव करते हैं। फिर उसके बाद जो जर्नी रहती है वो फोर डेज़ की जर्नी रहती है।
अभी तक कितने दिन ख़त्म हो गए?
इसमें वन एंड हाफ मंथ।
डेढ़ महीने से अभी तक आप ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहे हो।
हाँ जी, हाँ जी सर।
सुविधाएं क्या रहती है जो कैंप्स होते हैं उनमें क्या सुविधाएं रहती हैं?
हाँ जी सर। सर सुविधाएं कोई नहीं होती हैं। बेस कैंप पे हमें दाल भात जो नॉर्मल फ्रेश फूड है वो मिलता है, सिर्फ एक ये ही सुविधा है। उसके अलावा टेंट में सोना है, स्लीपिंग बैग में ही सोना है, अपना खुद का लगेज खुद से कैरी करना है। Around around twelve to fifteen K Gs हमारे पास लगेज होता है जो हम कैरी करके ऊपर लेके जाते हैं अपने साथ। सुविधाएं कोई नहीं रहती, सिर्फ ऑक्सीजन सिलेंडर जो है वो कैंप थ्री से हमें अपने साथ कैरी करना होता है कैंप थ्री तक।
उसका वज़न कितना हो जाता है फिर? और बारह पंद्रह तो आप ऑलरेडी लेके चल रहे हो, फिर ऑक्सीजन सिलेंडर और
सर वहाँ से हम लोग जो एक आ, हमने वज़न उठाया था इक्विपमेंट्स का, वो पहन लेते हैं पूरे। डाउन सूट है वो पूरा पहन लिया हमने। उसके अलावा जो भी आ, हमारे पास थर्मल्स है वो सब हम पहन लेते हैं। तो बैग में ऑक्सीजन सिलेंडर और समिट ग्लव्स, समिट गॉगल्स, ऐसे करके कुछ चीज़ें हमारे बैग में होती हैं। तो एक ऑक्सीजन सिलेंडर का weight around six to seven K G होता है। तो फोर लीटर का सिलेंडर फोर लीटर ऑक्सीजन होती है और उसके अलावा उसका वेट तो सिक्स टू सेवन के जी का उसका वेट होता है।
ओके।
तो वो आगे कैरी करना होता है।
तो वो फिर अब फाइनल जर्नी चार दिन की समिट तक के लिए चालू होती है।
हाँ जी, पहले जो बेस कैंप से जर्नी चालू होती है वो नाइट में चालू होती है, क्योंकि बेस कैंप से कैंप वन का पूरा रीजन खुम्बू खुम्बू ग्लेशियर है। उसमें इतने सारे क्रेवासेस हैं और वो बहुत ही, उसको डेथ जोन बोला जाता है, बहुत ही रिस्की जोन है। वहाँ पे नाइट में टेम्परेचर स्टेबल होता है, ठंडा ज़्यादा होता है, तो आइस जो होती है वो हार्ड होती है, उसमें आइस का मेल्ट होकर टूटने के चांसेस नहीं होते। तो नाइट में चालू करके मॉर्निंग में कैंप वन तक पहुंच जाओ और उसके बाद आफ्टरनून तक कैंप टू पहुंच जाओ। ओवरनाइट ट्रैकिंग करके, हाइकिंग करके हम लोग कैंप वन पहुंचते हैं। कैंप वन से सिर्फ कैंप वन पे हमारा टी ब्रेक होता है। टी ब्रेक मतलब वो लोग हॉट ड्रिंक देते हैं हमें, एनर्जी ड्रिंक।
तो वहाँ पे लोग ऑलरेडी होते हैं जो ये सब मैनेज कर रहे होते हैं या साथ में लेके चलते हैं।
सर अपना फूड हमें खुद कैरी करना होता है, पैक्ड फूड।
तो ये अच्छा, तो टी वगैरह भी पैक्ड है?
टी नहीं होती सर। टी ब्रेक मतलब हमें एनर्जी ड्रिंक हो, हॉट ड्रिंक मिलती है। इतने ठंडे में ठंडी चीज़ें तो नहीं पी सकते, तो हॉट ड्रिंक मिलती है और हॉट ड्रिंक को पीते हैं साथ में, या तो बिस्किट होते हैं, लगभग बिस्किट ही होते हैं, वो लेके एनर्जी लेके, अगर बिस्किट नहीं खाने हैं तो खुद से जो अपने पास चॉकलेट्स कैरी की है वो खा के एनर्जी गेन करके फिर हम लोग कैंप टू के लिए रवाना होते हैं। कैंप टू की जो जर्नी है, कैंप वन से कैंप टू की जर्नी, वो बहुत रिस्की इसलिए है क्योंकि वहाँ पे हिडन क्रेवासेस है। अगर क्रेवास खुला है, जो खाई है दो बर्फ़ की दीवारों के बीच की, अगर वो खुली है तो हमें दिखेगी, हम उसको कूद के जा सकते हैं या कैसे उससे बच सकते हैं वो सोच सकते हैं। लेकिन अगर वो हिडन है, नीचे दिख नहीं रहा, तो बहुत रिस्की है। कई बार वो हमारे चलते चलते हुए खुल जाता है। हमारे आगे एक शेरपा चल रहे थे दूसरी टीम के, वो क्रेवास में गिर गए थे, तो वो फिर रूट पूरा चेंज करना पड़ा।
ओहो, then
वो ज़्यादा गहरा नहीं था क्रेवास, इसलिए उनको तुरंत रेस्क्यू किया। बाकी मेंबर्स ने मिलके और जो गाइड्स हैं उन लोगों ने मिलके उनको रेस्क्यू किया, बाहर निकाला और उनको इंजरी नहीं हुई थी। तो वहाँ से फिर दूसरा रूट फाइंड किया और दूसरे रूट से फिर कैंप टू पहुँचे।
ओके।
कैंप टू से कैंप थ्री की जर्नी पूरा स्लोप वाली आती है, मैक्सिमम वॉल्स क्लाइंब करनी होती है।
और उसमें रॉक फॉल्स भी होते हैं। ऊपर एक येलो बैंड है, पूरी रॉक रॉक की पूरी वॉल है, वहाँ से रॉक्स फॉल्स जो होते हैं डायरेक्ट वो वहाँ पे उस वॉल पे आते हैं जो हमें कैंप टू से कैंप थ्री के बीच में क्लाइंब करनी होती है। तो बहुत देख के चलना होता है, बहुत ध्यान दे के चलना होता है। अगर एक कोई भी पर्सन देख लेता है कि रॉक ऊपर से आ रहा है, आवाज़ भी सुनाई देती है, तो ऊपर से ही शाउट करना होता है, रॉक फॉल अलर्ट हो जाओ। तो सब लोग ऊपर देख के रॉक किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, दूसरी साइड में सब लोग मूव कर जाते ताकि किसी को इंजरी ना हो। कैंप थ्री जहाँ पे सेटअप किया जाता है वो पूरा टेरेन ही एलिवेशन में, थर्टी डिग्री के एलिवेशन में ही पूरा टेरेन है। वहाँ पे पहले स्नो को और आइस को थोड़ा सा बीट करके और काट के निकाल के लगभग फ्लैट करने की कोशिश करते हैं।
अच्छा।
फिर उसके ऊपर टेंट पिच किए जाते हैं। टेंट के बाहर एक और पिच किया जाता है जिसमें हम लोग अपनी सेफ्टी के लिए उसको पिच करते हैं। अगर हम टेंट से बाहर निकल रहे हैं और ध्यान नहीं दिया, नीचे स्लोप है, तो गिरने के चांसेस होते हैं। तो हमने जो सेफ्टी एंकर अपने वेस्ट पे लगाया होता है उसको हम लोग उस एंकर में लगाते हैं ताकि हम लोग गिरे तो वो एंकर हमें प्रोटेक्ट कर ले सेफ्टी के लिए। तो कैंप थ्री यहाँ पे लगाया जाता है। कैंप थ्री से आगे की जो जर्नी है वो बहुत कंटिन्यूएशन में आती है, उसमें हमें ब्रेक नहीं मिलता। कैंप थ्री से निकलते हैं अर्ली मॉर्निंग फाइव या फाइव थर्टी, पूरी टीम निकलती है साथ में। उसके बाद रास्ते का टेरेन स्टीप तो आता ही है जैसे जैसे, क्योंकि सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड मीटर से सेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड मीटर जाना है, एट एट हंड्रेड मीटर्स का एलिवेशन गेन करना है पूरा। तो स्टीप काफ़ी टेरेन आता है, लेकिन एक एरिया आता है येलो बैंड, जो पूरा रॉकी वॉल है, रॉकी पैच है, रॉकी वॉल है। उस रॉकी पैच को क्लाइंब करना स्पाइक्स के साथ, क्रैम्पोन्स बोलते हैं, जो शूज़ के नीचे स्पाइक्स लगे होते हैं उसको क्रैम्पोन्स बोलते हैं। उसके साथ क्लाइंब करना बहुत टफ होता है क्योंकि वो स्पाइक्स आइस में तो अच्छे से लग जाते हैं और ग्रिप बन जाती है, लेकिन रॉक पे वो ग्रिप नहीं बनती।
Right right.
रॉक कई बार उसकी वजह से टूट भी जाता है और स्लिप बहुत होते हैं वो रॉक, तो इंजरी के चांसेस बहुत होते हैं। बहुत सेफली उसको क्लाइंब करना होता है। कैंप फोर पहुंचते हैं लगभग, मैं पहुंची थी चार साढ़े चार बजे। पहुंच के दो ढाई घंटे का रेस्ट लिया। दो ढाई घंटे के ब्रेक में पानी पीते हैं, एनर्जी लेते हैं। मैंने एनर्जी ली थी चॉकलेट से। अदर सोर्स होता है सूप या पैक्ड जो फूड होता है, पैक्ड फूड, इंस्टेंट कुक वाला फूड, जिसमें हॉट वाटर डाला और वो इंस्टेंट कुक हो गया, वो हमें कैरी करना होता है।
Okay. ओके.
वो जो भी हमें पसंद है वो चीज़ हम कैरी करते हैं। तो वो कैरी, वो जो जो भी आपको लगता है कि अभी इस टाइम पे मुझे ये खाने से एनर्जी इंस्टेंट मिलेगी, वो खा के, मैंने चॉकलेट खाई थी और पानी पिया था। साढ़े छः बजे के आसपास मैं कैंप फोर से ऊपर के लिए mount everest के समिट के लिए निकली थी मेरे शेरपा के साथ। कैंप फोर से आगे की जो जर्नी होती है वो पूरी टीम एक साथ नहीं करती।
क्योंकि कैंप थ्री से आगे कुछ लोगों को ऐसा भी होता है, जैसे कैंप थ्री से कैंप फोर की जर्नी में वेदर बहुत ख़राब हो गया था, ज़ीरो विजिबिलिटी हो गई थी, कुछ दिख नहीं रहा था आगे का, तो कुछ लोगों की स्पीड स्लो हो जाती है। अगर वेदर बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है और कुछ लोगों की स्पीड स्लो है, वो आधे रास्ते भी नहीं पहुँचे हैं एज़ पर टाइम, तो उनको गाइडेंस मिलती है कि वापस कैंप थ्री आ जाओ और नेक्स्ट डे अटेम्प्ट करो। तो टीम के कुछ मेंबर्स उसमें पीछे रह गए थे, कुछ लोग पहले एक दो लोग पहले मेरी टीम के मेंबर्स इंजर्ड हो गए थे, तो आठ में से हम छः कैंप थ्री तक साथ में थे। छः में से ऊपर पहुंचते पहुंचते हम पाँच बजे थे कैंप फोर पहुंचते पहुंचते। कैंप फोर से मैंने मेरी जर्नी थोड़ा अर्ली शुरू कर दी थी बाकी टीम मेंबर्स के कंपैरिजन में, ताकि बीच में मुझे ट्रैफिक जो ट्रैकर्स हैं, क्लाइंबर्स हैं, उनका ट्रैफिक बीच में ना मिले। काफ़ी सारे टेरेंस बहुत नैरो आते हैं वहाँ पे, आ, हम ओवरटेक एक दूसरे को नहीं कर सकते, तो वहाँ पे हमें जो आगे वाला जिस स्पीड पे चल रहा है, जिस पेस पे चल रहा है, उसी पेस पे हमें आगे बढ़ना होता है। तो ऐसे टेरेंस में बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है, अगर आगे वाला बहुत स्लो चल रहा है तो हम लोग ओवरटेक भी नहीं कर सकते और उसी की स्पीड पे चलते हैं तो बहुत ज़्यादा एनर्जी लॉस होती है। तो इसीलिए मैंने थोड़ा अर्ली शुरू किया था।
समिट के लिए सीधा आपने फोर से सीधा समिट पे आप रुकेंगे आप।
हाँ, सिक्स थर्टी पे मैं, हाँ, तो बीच में सिर्फ दो ढाई घंटे का रेस्ट मिला, उसके बाद समिट पुश के लिए निकल गए। समिट पुश में इतने चैलेंजेस आते हैं सर कि एक तो एट थाउजेंड मीटर क्रॉस हो गया तो फुल डेथ जोन आ गया, क्योंकि ऑक्सीजन वहाँ पे अवेलेबल ओनली ट्वेंटी परसेंट है, एयर प्रेशर बहुत कम है, ऑक्सीजन मास्क लगा के ही चलना है। दूसरा कि एक स्टेप आता है हिलरी स्टेप, वो इतना रिस्की है कि दोनों साइड खाई है, इतने डीप है कि वो खाई जैसा ही दिखता है। इट्स मतलब इनविजिबल, नीचे क्या है वो हमें नहीं दिखता ऐसा। तो ऐसी टेरेंस आती हैं। फिर डेड बॉडीज़ आती हैं जिन्हें हमें क्रॉस करके जाना होता है।
ओहो हो हो।
कई बार काफ़ी लोग वहाँ से बैकआउट भी करते हैं।
क्योंकि वो डेड बॉडीज देख करके एक अजीब सा एक्सपीरियंस आता होगा कि क्या है ये।
सर मेरा एक्सपीरियंस ऐसा था कि मैंने पहले जो climbs किए थे उसमें ऐसा कभी फेस नहीं किया था। बुक्स जो थी वो मैंने पढ़ी थी, बुक्स में पढ़ा था कि डेड बॉडीज़ हैं ऊपर, मूवीज़ भी देखी थी माउंटेन्स की, तो उसमें भी देखा था कि डेड बॉडीज़ आती हैं। लेकिन जब मैं खुद वहाँ पहुँची थी उस मोमेंट पे, तो मैं खुद भी दो मिनट के लिए तो फ्रीज़ हो गई थी, ये क्या है, क्या करना चाहिए आगे। उसके बाद जो मेरा ड्रीम था उसको आ, मैंने प्रायोरिटी मेरे ड्रीम को दी कि मुझे आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि बहुत लोगों ने मेरे पास सपोर्ट किया था मेरे साथ मेरे को आगे बढ़ने के लिए। तो उन लोगों की उम्मीदें थी वो सब भी पूरी करने थी। मेरा खुद का ड्रीम भी था, उसको भी पूरा करना था, तो मैं आगे बढ़ी और फाइनली सुबह सत्रह मई 2023 को टॉप ऑफ द वर्ल्ड पे मैं पहुँची थी।
क्या बात है! क्या फीलिंग रहती है वहाँ पे जब आप उस टॉप पे पहुँच जाते हो और देखते हो वहाँ पे, क्या अंदर चल रहा होता है, कुछ क्या कन्वर्सेशन होता है, क्या इमोशन होता है?
सर वो जो व्यू था वो इतना ब्यूटीफुल था, इतनी एक्साइटमेंट थी, इतनी खुशी थी वहाँ पहुँचने की। पर फिर भी सबसे पहली चीज़ जो मैंने की थी वहाँ पहुँच के कि महादेव को शुक्रिया अदा किया कि भगवान आपने मुझे सेफली यहाँ तक पहुँचा दिया, कोई भी तकलीफ़ें मुझे नहीं पड़ी रास्ते में, पूरे ट्रैक में, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया था। उसके बाद अपना जो इंडियन फ्लैग था वो लहराया मैंने वहाँ पे।
क्या बात है!
बहुत प्राउड मोमेंट वो मेरे लिए था कि बहुत कम लोग हैं जो वहाँ पे पहुँच पाते हैं, तो उनमें से मैं एक हूँ और अपना इंडियन फ्लैग वहाँ लहरा रही हूँ, तो बहुत प्राउड मोमेंट था मेरे लिए।
लगभग कितने 500 करीब लोग ही हैं पूरी जनसंख्या में जो आज तक टॉप समिट तक पहुँचे
इंडिया की जनसंख्या में पाँच सौ फाइव हंड्रेड फोर्टी फोर लोग हैं। 1953 जब first time Mount Everest climb हुआ था तब से लेके 2023 लास्ट जो अभी इस सीज़न में अभी इस साल क्लाइंब नहीं हुआ है, वो मई में होगा, तो 2023 तक जो क्लाइंब हुए हैं वो 544 लोग ही हैं।
से लेकर। क्या बात है! उसमें से एक आप भी हैं जिन्होंने जाकर के देश का झंडा लहराया। क्या बात है! एक और इंसिडेंस रिटर्न में आपके साथ में हुआ जहाँ पे आपको ये फ्रोस्ट बाइट हुआ और आपको अपनी उंगलियाँ खो देनी पड़ी fingers को। सो वो इंसिडेंस अगर आप शॉर्ट में बता सकें तो how it happened?
सर जब मैं डिसेंड कर रही थी तो जो मैंने बताया हिलरी स्टेप, वो सबसे डेंजरस और डेंजरस और डेडलीस्ट है।
ओके.
तो वो ऐसा जगह है जहाँ पे दोनों साइड 8000 मीटर डीप, अभी उसको हिंदी में बोले तो खाई है और इंग्लिश में बोले मतलब mountaineering की लैंग्वेज में बोले तो क्रेवास है, कुछ भी नहीं है वहाँ पे, कुछ भी नहीं दिखता है। तो दोनों साइड लेफ्ट में भी और राइट में भी, और इतना नैरो रिज है वो, ऐसे नाइफ जैसा रिज है जिसपे हम दोनों पाँव को पैरेलली रख के भी नहीं खड़े हो सकते, आगे पीछे रख के ही खड़ा होना पड़ता है।
ओहो! तो बैलेंसिंग कैसे होती है?
वाह
लोग गिरते नहीं हैं उसमें?
सर उसमें सबसे ज़्यादा रिस्क डिसेंट में डेथ का वहाँ पे होता है।
तो जाते समय भी तो होता होगा, जाते समय नहीं होता ये?
सर जाते समय हमारे पास एक इक्विपमेंट है जुमार, जो अगर हमने उसको आगे पुश किया तो उसके बाद वो पीछे नहीं आएगा, वो रोप में उसके टीथ्स जो हैं वो अटक जाते हैं, तो वो उसको पीछे नहीं आने देते, फिर हम उसको आगे ही पुश करेंगे। जहाँ पे उसको निकालना है तो पूरा खोल के फिर निकालना पड़ता है। तो वैसा एक इक्विपमेंट है जो हमें बचा लेता है। इंसिडेंट होते हैं but as compare descent ascend में कम होते हैं।
ओके।
वहाँ पे जब मैं उतर रही थी तो हिलेरी स्टेप पे मुझे ढाई घंटे खड़े रहना पड़ा, क्योंकि क्लाइंबर्स जो थे उनका एक क्लाइंबर्स की लाइन बन गई थी वहाँ पे काफ़ी लंबी। उनको मुझे प्रायोरिटी देनी थी क्योंकि मेरा समिट हो चुका था, मेरा ड्रीम अचीव हो चुका था और उन लोगों के भी ड्रीम्स थे, उन लोगों के ड्रीम्स को मैं मेरी वजह से उन लोगों की एनर्जी लॉस वहाँ पे हो तो वो चीज़ अच्छी नहीं थी, इसलिए मैं वहाँ ढाई घंटे खड़ी रही। और उन लोगों जब वो सारे क्लाइंबर्स क्रॉस कर गए उसके बाद मैं नीचे आई, तो वो ढाई घंटे की ड्यूरेशन में वेदर बहुत ख़राब हो गया था। वेदर ख़राब, विंड्स जो थी वो बहुत बहुत ही ज़्यादा हाई हो गई थी, फोर्टी फाइव फिफ्टी किलोमीटर्स की विंड जो थी वो चल रही थी। इतनी हाई विंड्स जब होती है तो खड़ा रहना बहुत मुश्किल होता है। जब मूवमेंट में बॉडी होती है तो बॉडी हीट अप रहती है तो कोई प्रॉब्लम्स नहीं आती, लेकिन जब हम खड़े रहते हैं तो बॉडी ठंडी होना शुरू हो जाती है और उसमें ब्लड क्लॉट होना शुरू हो जाता है।
ट्रू।
स्पेशली जहाँ कुछ ही एरिया से जहाँ से हमें ठंड लगना शुरू होती है, या तो हाथों के टिप्स से या पाँव के टिप्स से या नोज़ से, ऐसे कान से, तो ये सब चीज़ों से हमें ठंडी लगना शुरू होती है। नोज़ हमारा ऑक्सीजन से ढक, मतलब ऑक्सीजन मास्क से ढका हुआ होता है, तो जब हम ब्रीथ करते हैं तो वो हीट अप ही रहता है क्योंकि हमारी ब्रीथ से वो हीट रहता है। कान हम लोगों ने कवर किए होते हैं पूरे अच्छे से। हाथ भी तीन लेयर ग्लव्स पहने पहने थे, पहले थर्मल, उसके ऊपर थोड़ा मोटे वाला, फिर उसके बाद समिट ग्लव्स, तीन लेयर ग्लव्स पहना था, फिर भी हाथों में इतनी ठंडी लगी और फ्रॉस्ट बाइट हो गया। इतनी हाई विंड्स थी, मेरे समिट गॉगल्स और टॉर्च, हेड टॉर्च जो हम लोग पहन के जाते हैं क्योंकि ओवरनाइट हमें क्लाइंब करना होता है, तो आगे का देखने के लिए टॉर्च तो चाहिए, तो वो जो टॉर्च पहनी थी, समिट गॉगल्स पहने थे, इतनी हाई विंड्स में वो सब कुछ उड़ गया था।
तो आइज़ में भी प्रॉब्लम हो सकती थी आपकी?
आइज़ में प्रॉब्लम हो सकती थी, लेकिन एक्स्ट्रा पेयर ऑफ गॉगल्स थे, उसकी वजह से ऐसा नहीं हुआ।
अच्छा। ओहो हो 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 हो।
तो एक्स्ट्रा पेयर ऑफ गॉगल्स थे तो क्योंकि आइज़ में जैसे ही उजाला होता है उसके बाद तो स्नो ब्लाइंडनेस, अगर आपने स्नो में गॉगल्स नहीं पहने तो स्नो पोलराइज्ड होने चाहिए, वो भी हाईली पोलराइज्ड, तो वैसे गॉगल्स लेके जाने होते हैं। अगर वो नहीं पहने तो स्नो ब्लाइंडनेस तुरंत हो जाती है।
तो फिर ये फ्रॉस्ट बाइट हुआ तो फिर नीचे आकर के आपको
सर उस टाइम पे मुझे नहीं पता लगा कि मुझे फ्रॉस्ट बाइट हुआ, क्योंकि मेरे हाथ जब थोड़ा ठंडा लगता है तो पेन होना शुरू हो जाता है। नॉर्मली भी जब हम ठंडे में जाते हैं ठंडा लगता है तो पेन होना शुरू हो जाता है। हम लोग क्या करते हैं, हाथों को गर्म करने के लिए बीट करेंगे, रब करेंगे, और किया तो उसके बाद हाथ नम हो गए थे क्योंकि माइनस सिक्सटी टेम्परेचर था वहाँ पे।
तो इतने लो टेम्परेचर में फील नहीं हुआ। जैसे जैसे डिसेंड किया, कैंप फोर पहुँची तो एकदम स्लाइट पेन जैसा हुआ। वहाँ से मुझे दूसरा एक पीक था वो क्लाइंब करना था, माउंट लोत्से, वर्ल्ड का फोर्थ हाईएस्ट पीक है, eight thousand five hundred sixteen metres उसकी हाइट है। वो कैंप फोर से ही मुझे क्लाइंब करना था। लेकिन जब मुझे थोड़ा पेन फील हुआ तो मैंने ही मेरे गाइड को बोला कि हम थोड़ा डिसेंड करते हैं, एनर्जी वहाँ से लेते हैं, फिर वापस ऊपर आके फिर माउंट लोत्से क्लाइंब करेंगे। ये जर्नी कंटिन्यूएशन में रहती है सर, कैंप थ्री से कैंप फोर, कैंप फोर से समिट और समिट से वापस कैंप फोर। ये more than twenty four hours की जर्नी है,
मगर लगातार चलती है।
कंटिन्यू चलना होता है। थर्टी सिक्स आवर्स की जर्नी हो जाती है लगभग, तो थर्टी सिक्स आवर कंटिन्यूस चलना ही है। कैंप फोर पे थोड़ा रेस्ट किया, फिर कैंप थ्री, कैंप टू आए, तो पेन बढ़ना शुरू हुआ। पेन बढ़ना शुरू हुआ जब मैंने ग्लव्स निकाल के देखा तो fingers मेरी रेड होना शुरू हो गई थी। जब मैंने वहाँ पे बताया तो पता लगा कि फ्रॉस्ट बाइट हो गया है। तो जान बची तो लाखों पाए, ये जो मुहावरा है। दूसरा है कि don't be a Gama in the land of llama.
<laughs>
तो और ये सच्चाई भी है कि अगर हमारी लाइफ होगी, हम जिंदा हैं, सेफ हैं, हेल्दी हैं, तो हम दोबारा माउंटेन्स में जा सकते हैं। माउंटेन्स कहीं नहीं जाते, वो वहीं रहते हैं। तो वहाँ से मैंने कैंप टू पहुँचने के बाद जब मुझे ज़्यादा पेन हुआ तो मैंने डिसाइड किया कि अभी डिसेंड करना है, वापस नहीं जाना है। मेरा एक्सपीडिशन वहीं पे पूरा किया और बेस कैंप आई। बेस कैंप आने के बाद बाय हेलीकॉप्टर काठमांडू और काठमांडू में हॉस्पिटल।
तो ये इतना इंसिडेंस हुआ सब, उसके बाद कभी लगा कि कुछ रिग्रेट हुआ कि उंगलियां खो दी हैं और या अभी भी वापस तैयार हो?
सर मैं पूरी तरह वापस तैयार हूँ, मुझे बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं हुआ क्योंकि जो अचीवमेंट है उसके सामने ये कुछ भी नहीं है।
कुछ भी नहीं है।
हाँ, और मेरे से ज़्यादा हाई लेवल पे काफ़ी लोगों को हुआ था, तो मेरे को बहुत लो लेवल पे हुआ था।
तो अभी आपको अगर कोई और mountain चढ़नी हो तो will they allow you?
हाँ, लेकिन अभी अगर मुझे रिसेंटली अगर कहीं जाना हो तो इसमें थोड़ी सेंसिटिविटी जो नॉर्मली बाकी सबको हाथों में होती है उससे ज़्यादा हाई है कि ठंडा जो अभी जो टेम्परेचर है उससे दो से तीन डिग्री ज़्यादा मुझे फील होगा और गर्म भी दो से तीन ज़्यादा मुझे फील होगा इसमें।
Okay okay.
तो वो सेंसिटिविटी के लिए मुझे एक साल इसको मतलब अराउंड वन ईयर उसको रेस्ट देना है मेरे हाथों को।
उसके बाद again you can start doing what you want. और अब तो आप कुछ नया ही कारनामा करने वाले हो कि साइकिल पे लंदन जाने वाले हो, उसके बारे में थोड़ा हमारे दर्शकों को बताइए कि ये क्या नया आपने खतरा मोल लिया है।
सर अभी तक किसी भी लड़की ने ऐसा कुछ चैलेंज लेने का सोचा नहीं होगा। मैंने ऐसा चैलेंज लेने का सोचा क्योंकि मैं अपना जो इंडियन फ्लैग है वो हर एक कंट्री में ले जाना चाहती हूँ, ऑल ओवर द वर्ल्ड ले जाना चाहती हूँ। अभी पूरे वर्ल्ड में वॉर का माहौल चल रहा है, तो पीस और एमिटी में जो मेरा स्लोगन है वो पीस एंड एमिटी है।
सब जगह शांति हो, ऐसा मैं सब जगह फैलाना चाहती हूँ कि शांति रखनी चाहिए।
जी।
अपने कंट्री से लेके दूसरी कंट्रीज़ में सब जगह वॉर का भी माहौल है।
तो एक तरीके से एक पीस राइड आप करने वाले हो कि एक कि पीस को रिप्रेजेंट करने के लिए। बड़ौदा से आप चलेंगे साइकिल पे और लंदन तक जाएंगे।
हाँ जी सर। हाँ जी सर।
कितना हज़ार रहेगा ये किलोमीटर, कितने दिन?
सर फिफ्टीन थाउजेंड प्लस किलोमीटर्स रहे।
फिफ्टीन थाउजेंड प्लस। और कितने दिन की जर्नी रहेगी
सर टू हंड्रेड प्लस डेज की जर्नी रहेगी।
और कब से शुरू कर रहे हो?
ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून से स्टार्ट करने का फाइनलाइज किया है।
क्या बात है। इस पूरे mount everest के एपिसोड से और इस जर्नी से क्या इम्पोर्टेंट लेसन आपको लाइफ के मिले हैं जो आप दर्शकों को शेयर करना चाहेंगे?
सर मैं यही शेयर करना चाहूँगी कि कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है, अगर आप उसके लिए पूरी शिद्दत से मेहनत करें तो कोई भी चीज़ आपकी लाइफ में इम्पॉसिबल नहीं है। एक काफ़ी लोग डिमोटिवेट होके बैठ जाते हैं कि मुझसे तो नहीं होगा, या मैं कैसे करूँ, मुझे कोई गाइडेंस नहीं है। गाइडेंस ढूंढनी पड़ती है, हमारे घर पे बैठे हुए कोई हमें आके गाइड नहीं करता।
सो ट्रू।
तो कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। मैंने भी जब प्रिपरेशन कर रही थी तो मैंने भी मेरी फैमिली से काफ़ी टाइम तक दूर रहना, फेस्टिवल्स सेलिब्रेट नहीं कर पाती थी क्योंकि प्रैक्टिस में होती थी, तैयारियां कर रही होती थी, कभी कोर्स में हूँ, बर्थडे सेलिब्रेट नहीं करना, पार्टीज़ नहीं कर पाती थी, दोस्तों के साथ घूमना, दोस्तों के साथ कनेक्टिविटी कम हो गई थी। वो सब चीज़ें कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है।
काफ़ी सारे बलिदान किए हैं तब जाकर के भारत का झंडा mount everest की चोटी पर लहराया है आपने।
हाँ सर, क्योंकि कोई भी फील्ड हो उसका एक पीक पॉइंट होता है, हर किसी को अपनी फील्ड में टॉप पे पहुंचना होता है। मेरी फील्ड का mount everest mount everest है, हर किसी की फील्ड का mount everest अलग होता है, लेकिन उसको पाना इम्पॉसिबल नहीं है। अगर आप सोच लो और उसके लिए पूरा एक सही डायरेक्शन में वर्क करो तो आप उसको पा सकते हो। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, इम्पॉसिबल नहीं है, लेकिन थोड़ा टाइम लग सकता है, आप पा सकते
बहुत बढ़िया निशा, काफ़ी अच्छी बातें आपने शेयर करी, बहुत ही ब्यूटीफुली आपने इस एक्सपीरियंस को बताया। And now we will move to rapid fire. एक शॉर्ट रैपिड फायर अब हम लेंगे।
हो। Yes sir.
माउंटेन्स या रोड, ज़्यादा पीस कहाँ पे मिलता है?
माउंटेन्स।
म्यूज़िक या साइलेंस, राइड से पहले क्या प्रेफर करती हो?
साइलेंस।
टफ टाइम मंत्रा।
महामृत्युंजय मंत्र।
महामृत्युंजय। <laughs> mount everest में तो बहुत ज़रूरत पड़ी होगी उसकी।
पूरा कैंप फोर से लेके टॉप तक मैंने वही किया।
everest के बारे में सबसे बड़ा मिसकंसेप्शन क्या है?
अभी लोगों के माइंड में यही है कि कोई भी क्लाइंब कर सकता है, पैसा अगर हम देते हैं तो बहुत इजी है mount everest climb करना। जितना ज़्यादा पैसा दो उतने आप शेरपास हायर कर सकते हो, शेरपास हायर कर सकते हो, तो आप इजीली क्लाइंब कर सकते हो। ये बहुत बड़ा एक गलत फहमी लोगों के मन में चल रही है।
तो ये जो कई लोग हेलीकॉप्टर से पूरा ऊपर जाते हैं, व्यू देख के आते हैं, what what is that then?
Sir वो हेलीकॉप्टर से सिर्फ व्यू दिखाते हैं, वो thirty thousand feet above helicopter fly करता है, सिर्फ आपको व्यू दिखाते हैं।
उतरते नहीं हो आप समिट पे,
उतर सर मैं आपको बता रही हूँ seven thousand one hundred metre की हाइट पे भी हेलीकॉप्टर लैंड नहीं कर सकता,
तो वो लैंड नहीं करता है, बस आपको
ऊपर से सिर्फ एक घुमा के चक्कर लगवाता है।
ठीक है। <laughs> हाइट्स या डेप्थ क्या ज़्यादा स्केयर करता है?
डेप्थ।
कभी लगा कि वापस नहीं जा पाओगे पूरी जर्नी में?
सर माउंट मनालसू में जब थे तो कैंप थ्री पे, कैंप थ्री से ऊपर भी एवलांचेज आ रहे थे, कैंप टू कैंप थ्री से नीचे भी एवलांचेज आ रहे थे, ऊपर भी हमारे मैंने आपको बताया कि हमसे आगे जो टीम जा रही थी वो एवलांच में फंस गई थी, दो शेरपास की डेथ हुई। नीचे भी जो एवलांच आ रहे थे उसमें भी एक शेरपा क्रिवास में गिर गए थे, इवन उनकी डेड बॉडी को तो ढूँढने में भी दो दिन लगे थे। तो ऐसी कंडीशन थी। हम लोग, मैं कैंप थ्री पे सेवन थाउजेंड मीटर्स की हाइट पे तीन दिन स्टे किया, थ्री नाइट्स मैंने वहाँ स्टे की। उसके बाद फाइनली डिसाइड किया कि अब जो होगा देखा जाएगा, बट डिसेंड करना है बेस कैंप पे, और वेदर बहुत वर्स्ट होता चला जा रहा है, यहाँ पे रुके तो इट्स वेरी टफ। तो एवलांच आएगा नहीं आएगा सब हमारी किस्मत पे है, भगवान का नाम लिया और डिसेंड करना शुरू किया।
काफ़ी स्कैरी सिचुएशन रही होगी। फिजिकल चैलेंज कब मेंटल चैलेंज बन जाता है?
फिजिकल चैलेंज मेंटल चैलेंज तब बनता है सर, जैसे मैंने आपको बताया कंटिन्यू थर्टी सिक्स आवर्स तक चलना है, तो ऐसे में एक टाइम ऐसा आता है जब आप पूरी तरह थक चुके होते हो, आपकी बॉडी पूरी तरह जवाब दे देती है कि अब मुझसे नहीं होगा आगे, वहाँ पे आपको मेंटली स्ट्रांग होना पड़ता है।
कभी माउंटेन्स में कुछ स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस हुआ है?
सर मैंने नॉर्मली जैसे माउंटेन्स में हम लोग क्लाउड्स को वॉच करते हैं, क्लाउड्स में डिफरेंट डिफरेंट फेसेस वो सब देखते हैं, तो एक बार मैंने आई थिंक मेरे पास बहुत पहले का एक एक्सपीरियंस है, उसमें मैंने पूरा एक गणेश जी का पूरा का पूरा ऐसा क्लाउड फॉर्मेशन ऐसा देखा था कि पूरा गणेश जी उसमें बने हुए।
कौन सा एनिमल मिलने से सबसे ज़्यादा डरते हो ड्यूरिंग योर एडवेंचर्स?
स्नो लेपर्ड्स पाए जाते हैं, लेकिन जहाँ पे इतनी ज़्यादा पब्लिक हो वहाँ पे स्नो लेपर्ड्स नहीं आते। स्नो लेपर्ड ऐसे जोन में आते हैं जहाँ पे साइलेंस होता है।
बड़ी क्लाइंब या राइड से पहले सक्सेस की कल्पना कैसे करते हो?
सर जो ड्रीम होता है उसके रिगार्डिंग जो हमारे माइंड में चीज़ें चल रही होती हैं। mount everest जाने से पहले मैंने mount everest के बहुत सारे ड्रीम में ही मुझे mount everest बहुत बार आया था, तो वो चीज़ लेके आगे बढ़ते हैं।
ऐसा कौन सा मोमेंट है जब तुमने अनलिमिटेड फील किया हो, when you felt unlimited?
At the top of the world, summit पे, क्योंकि व्यू इतना प्यारा था, एक साइड सनराइज हो रहा था, दूसरे साइड सिर्फ और सिर्फ टॉप से नीचे क्लाउड्स दिखाई दे रहे हैं, और mount everest से जो छोटी पीक्स हैं उनके सिर्फ ऊपर के टॉप ऐसे शार्प एजेस दिखाई दे रहे हैं, उसके अलावा कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है।
Summit पे भारत का झंडा लहराते हुए।
सनराइज, क्लाउड्स और छोटे-छोटे माउंटेन्स।
क्या बात है।